नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को बताने वाले हैं, जैसा कि दोस्तों आपका यूपी nhm ANM का यहाँ से एग्जाम होने वाला है, उसमें दोस्तों जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं वही Solved Paper मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको करवाने वाला हूँ और एक से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवाएंगे जो आपके एग्जाम में हूबहू आपको छपे हुए मिलेंगे। इसलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन को लास्ट तक देखिएगा। यदि आपको भी अस्सी क्वेश्चन में से सत्तर प्लस पाना है तो एक एक क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट ये सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लगे, क्वेश्चन अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ से जो हमारा पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने, आप सभी लोगों को यहाँ से दिख रहा होगा कि सबसे बड़ी लार ग्रंथि है। तो दोस्तों यहाँ से जो सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है वो आपकी पैरोटिड कहलाती है। इसलिए दोस्तों यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, स्थान जहां आरबीसी बनती है। तो दोस्तों वह स्थान आपसे पूछा गया है जहां पर जो आपकी आरबीसी है वह बनती है। तो आरबीसी आप सभी लोगों को पता होगा कि आरबीसी रेड ब्लड सेल्स को कहा जाता है, लाल रक्त कणिका को। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका लाल अस्थि मज्जा हो जाएगा, यहाँ पर आपकी रेड आरबीसी बनती है। इसलिए राइट आंसर यहाँ से दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कौन सी अस्थि कॉलर बोन कहलाती है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी क्वेविकल होती है यह आपकी कॉलर बोन कहलाती है। इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है। तो दोस्तों जो आपकी लाल रक्त कणिकाएं होती है उसका जीवन काल आपका एक सौ बीस दिन यहाँ से होता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है और हंड्रेड परसेंट आपके इस बार भी एग्जाम में आने वाला है। तो इसलिए दोस्तों आप एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से नोट और याद कर लीजिए। सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। उदर के किस भाग में मैकबर्नी बिंदु होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका निच-, निचला दाहिना होता है, यहाँ पर आपके जो यहाँ से मैकबर्नी है वह स्थित होता है। इसलिए दोस्तों यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यकृत द्वारा स्रावित रक्त प्रतिस्पंदन है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी हिपेरिन है इसे ही यहाँ से कहा जाता है। इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी शरीर की मास्टर ग्रंथि कहलाती है? तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि जो मास्टर ग्रंथि होती है उसे हम पिट्यूटरी ग्रंथि को कहते हैं। इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C pituitary gland एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से खाली स्थान को छोड़कर सभी हड्डियां लंबी होती है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी स्पैटुला होती है इसको, इसको छोड़कर बाकी जो सारी हड्डियां आपकी यहाँ पर दी गई हैं सारी ही लंबी हड्डी होती, लंबी हड्डियां होती हैं। इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका स्कैपुला एकदम करेक्ट ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सी उपचार पद्धति भारतीय मूल की है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपको यहाँ से ऑप्शन में दिया गया है होम्योपैथी, यूनानी, टिब्बी, एक्सफ्यूचर, ये तीनों ही पद्धति आपकी विदेशी पद्धति है। बाकी यहाँ से जो आपकी सिद्ध पद्धति है दोस्तों यह आपकी इंडियन पद्धति है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। बीमारी काल के दौरान एंटीबॉडी निर्माण द्वारा उत्पन्न इम्यूनिटी है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी उत्पन्न इम्यूनिटी होती है वह आपके सक्रिय प्राकृतिक इम्यूनिटी कहलाती है, इसलिए इसको राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। बीमारी की रोकथाम का तृतीयक स्तर संबंधित है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका थर्ड स्तर होता है वह आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि सामान्य शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य का पुनर्वास को ही कहते हैं, इसलिए दोस्तों यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। खाली अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वह रोग जिसे किसी देश में आयात किया जाता है जिसमें अन्यथा ऐसा नहीं होता। तो दोस्तों यहाँ से जो एक्सोटिक होता है वह इस प्रकार के श्रेणी के अंतर्गत आता है, इसलिए दोस्तों यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। संक्रमण एजेंट के आक्रमण और पहले लक्षण की उपस्थिति के बीच का समय अंतराल कहलाता है। तो दोस्तों यहाँ से जो इस समय को कहते हैं आपके उष्मीय और उष्मायन अवधि कहा जाता है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्षय रोग नामक संक्रामक बीमारी का कारण है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका क्षय रोग है जिसे आप दोस्तों यहाँ से टीबी कहते हैं, टीबी का फुल फॉर्म भी आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों यहाँ से टीबी का फुल फॉर्म ट्यूबरकुलोसिस होता है। तो यह जो आपका होता है बैक्टीरिया के कारण उत्पन्न होता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। नवजात में फोरामेन ओवेल के बंद होने का कारण है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी फुफ्फुस धमनी के रक्त प्रवाह में वृद्धि हो जाने के कारण यह बंद हो जाता है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर आपका हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। बुखार, सिर दर्द एवं गर्दन में जकड़न किस रोग के आदर्श लक्षण है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका मेनिंजाइटिस है इसके लक्षण कहलाते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। एक नवजात शिशु अर्ब पालसी से पीड़ित है, नर्स जानती है कि यह समस्या खाली स्थान के कारण है। तो दोस्तों यहाँ से नर्स के जीवन से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी और यहाँ से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आपके पूछा जाए, इसलिए राइट आंसर आप सभी लोगों का। जन्म के दौरान ब्रेकियल प्लेट्स को जो चोट लगती है उस कारण से यह जो पालसी से पीड़ित हो जाती है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। ये नर्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार यह एएनएम एग्जाम में रिपीट हुआ है। गंभीर निर्जलीकरण का कारण है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपके धंसे फोंटेनल होते हैं जिसे आप सुकेन फोंटेनल कहते हैं, उसके कारण यह ऐसा आपका गंभीर निर्जलीकरण होता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। वृषणों या अंडकोश में नहीं उतरना कहलाता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका क्रिप्टोक्रिडिज्म होता है या उसके अंतर्गत आता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। कौन से व्यवहार को नर्स मोरो रिफ्लेक्स के रिस्पॉन्स के रूप में पहचानती है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके भौहों में अपावर्तन पश्चात होता है उसी कारण यहाँ से जो नर्स के व्यवहार में आप रिफ्लेक्स के रिस्पॉन्स के रूप में जानते हैं, इसलिए इसको राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा।
चिंता का कारण है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका एंटेक्सिटी होती है उसका चिंता का एक कारण आप एक व्यक्ति पूरक ढंग से अनुभूत डर जो होता है उसके कारण ऐसा होता है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि आप डीएसएसबी स्टाफ नर्स के एग्जाम में 2017 में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है, इसलिए दोस्तों आप सभी लोग को ध्यान में रखना है। इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। हैंडी हैंडी यह मेरा काम है वह सेब मास्टर कार्ड मटर की दुकान चाहिए, यह क्या है? तो दोस्तों यह एक विचारों की उड़ान होती है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। मैं परवाह नहीं करता एक छात्र का दृष्टिकोण प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो बचाव है डिफेंस का यहाँ से आपका दृष्टिकोण प्रदर्शित करता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। वजन बढ़ने से रोकने के लिए बहुत खाना फिर उल्टी करना या विचेरक औषधि लेना कहलाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग इसको यहाँ से बुलिमिया नर्सोवा के अंतर्गत इसको लाया जाता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। यह पाया गया है कि मुख्य एंटीसाइकोटिक औषधियाँ क्या होती हैं। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका डोपामिन की क्रिया को अवरुद्ध कर देती है उसे ही यहाँ से एंटीसाइकोटिक औषधियाँ कहते हैं, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है कि फेफड़े के सामान्य ज्वार की मात्रा कितनी होती है। तो दोस्तों जो आपके फेफड़े के ज्वार की मात्रा होती है दोस्तों वो आपके 500 सौ एम एल होती है, इसलिए दोस्तों यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। ये दोस्तों कम से कम दो से तीन बार यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा हार्मोन पाँच नाल में पित्त की रिहाई को उत्तेजित करता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर सी काल्सिस्टोकिन एकदम करेक्ट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आप सभी लोगों को दिख रहा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वयस्कों में हीमोपोटाइसिस कहाँ पाए जाते हैं? तो दोस्तों जो आपके वयस्क होते हैं उसमें हीमोपोटाइटिस आपके लाल अस्थि मज्जा में मौजूद होते हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पुरुष सेक्स हार्मोन है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका टेस्टोस्टेरोन हो जाएगा, यह आपका एक पुरुष हार्मोन्स कहलाता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यह 2020 के एग्जाम में आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लैंग रहित से आइसलेट्स किसमें मौजूद होते हैं? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका लैंगरहैंस होता है उसके जो आइसलेट्स होते हैं वह दोस्तों आपके अग्नाशय में उपस्थित होते हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रारंभिक दृश्य किस क्षेत्र में स्थित होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑक्सीपिटल लोब एकदम करेक्ट हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी दिख रहा है। अगला क्वेश्चन है, कंकालीय मांसपेशी स्केलेटस मसल में संकुचनशील प्रोटीन होता है। तो दोस्तों जो ये आपका प्रोटीन होता है वह आपके एक्टिन नामक पदार्थ से पाया जाता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समुदाय के लोगों के लिए पर्यावरणीय स्वच्छता के बारे में स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान करना इसका एक उदाहरण है। तो दोस्तों जो आपकी यह एक उदाहरण है वह आपके सामाजिक संचार के माध्यम से ऐसा हो पाता है, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए सामाजिक संचार एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यह एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपके एग्जाम से रिलेटेड बनता है, इसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसके अतिरिक्त सभी समुदाय आकलन में प्रयुक्त डेटा संग्रहण तकनीक है? तो दोस्तों जो यहाँ से जो आपकी तकनीक होती है वह संगठन और समस्या की जो तुलना होती है उसके द्वारा की जाती है, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर पर कार्य करने वाले सबसे आम व्यावसायिक जोखिम क्या है? तो दोस्तों यहाँ से जो सबसे आम व्यावसायिक जोखिम होता है वह आपका कार्पल टनल सिंड्रोम के कारण होता है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर आपका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सी सामाजिक आर्थिक संकेतक नहीं है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके जन्म के जीवन काल समय की संभावना जो आपकी होती है या आपके संकेतक कार्य नहीं है, इसलिए दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। किशोरों के बीच मृत्यु का प्रमुख कारण इनमें से कौन सा है? तो दोस्तों जो आपकी आत्महत्या होती है या सबसे ज़्यादा यहाँ से किशोर के द्वारा उठाया गया कदम होता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से हो जाएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है और आपके 2022 एग्जाम के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है, इसलिए सारे क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से पढ़ के जाइएगा। रेबीज का रोग निरूपक है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका रेबीज का रोग होता है वह आपके कुत्ते के काटने से होता है, आप सभी लोगों को पता होगा। यह आपका नेग्री बॉडीज़ के अंतर्गत आता है, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। प्रत्येक सामुदायिक विकास खंड में होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ से जो आपके प्रत्येक सामुदायिक खंड है वहाँ पर आपके एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अवश्य होना चाहिए, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। कापलिट स्पॉट लक्षण है। तो दोस्तों जो आपका यहाँ से कापलिक स्पॉट लक्षण होता है वह आपके मीजल्स के द्वारा उत्पन्न होता है, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए मीजल्स एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नवजात शिशु में पीलिए के उपचार हेतु निम्न थेरेपी का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों जो आपके नवजात शिशु होती हैं उसमें जो पीलिए के लक्षण पाए जाते हैं उसके उपचार के लिए कौन से थेरेपी का यहाँ से प्रयोग किया जाता है वो आपको बताना है। तो दोस्तों यहाँ से फोटोथेरेपी, पर्याप्त मात्रा में तरल प्रदान करना, एक्सचेंज ट्रांसफ्यूजन, ये तीनों ही विधि आपके उपयोग में लाई जाती है। इसलिए दोस्तों यहाँ से जो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी एकदम करेक्ट हो जाएगा। खसरे का टीका बच्चे को किस आयु में दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके बच्चे होते हैं उसमें 9 से 12 महीने की जो आयु होती है उन आयु के बच्चे को यहाँ से खसरे का टीका दिया जाता है, इसलिए जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। स्तनपान कब शुरू कर देना चाहिए? तो दोस्तों जो आपका यहाँ से जन्म के एक घंटे के भीतर यहाँ से जो बच्चे को स्तनपान करना शुरू कर देना चाहिए, यह राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा।
डब्ल्यू एच ओ दस्त रोग हेतु निम्न में से किसकी सलाह देता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके O R S plus zinc का यहाँ से सेवन है सबसे ज़्यादा यहाँ से डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दस्त में आपको सुझाया जाता है, इसलिए दोस्तों यहाँ से O R S plus zinc का आपका सेवन यहाँ पर करना चाहिए, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। पहली पोलियो की खुराक कब दी जाती है? तो दोस्तों जो आपके जन्म होते हैं, जन्म के तुरंत बाद ही जो आपकी पहली पोलियो की खुराक है वह दी जाती है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। ये सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं और बार बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, इसलिए सारे ही क्वेश्चनों को आपको अच्छे तरीके से याद करना है और इनके कॉन्सेप्ट के बेस पर आपको तैयारी करना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी बीमारी कुपोषण में जानलेवा हो सकती है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी खसरा बीमारी होती है वो आपके कुपोषण में जानलेवा हो सकती है, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण एनीमिया होता है? तो दोस्तों जो आपका आयरन होता है इसके ही कमी से आपके शरीर में एनीमिया की शिकायत होती है, इसलिए यहाँ से राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मिनरल थार थायराइड हार्मोन्स के संश्लेषण के लिए आवश्यक है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका थायराइड होता है आप सभी लोग को पता होगा यह आपके आयोडीन से संश्लेषित होता है, इसलिए यहाँ से जो आपका कारण हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ से आयोडीन की कमी से ही जो आपका यहाँ से थायराइड मिनरल होता है, इसलिए राइट आंसर आपका डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसकी कमी से गलगंड नामक रोग होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आप सभी लोग को पता होगा गलगंड नामक जो आपका ग्लाइटर रोग होता है वह आपके आयोडीन की ही कमी से होता है, इसलिए दोस्तों यहाँ से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आयोडीन एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आयोडीन की मात्रा हम शरीर में किस प्रकार सेवन करते हैं? तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि एन एन ए सी एल जो आपका नमक होता है, नमक के ही माध्यम से हम लोग यहाँ से आयोडीन की मात्रा हमारे शरीर को मिल पाती है, इसलिए राइट आंसर आपका डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। एक वयस्क व्यक्ति के में लगभग कितना सोडियम पाया जाता है? तो दोस्तों जो आपका यहाँ से एक वयस्क व्यक्ति होता है उसके शरीर में लगभग 100 ग्राम जो सोडियम की मात्रा होती है वह पाई जाती है, इसलिए दोस्तों सोडियम का जो प्रतीक चिन्ह है उसको एन से डिनोट किया जाता है। और दोस्तों जो इसका परमाणु क्रमांक होता है वह आपका 11 होता है। थायराइड ग्रंथि स्थित होती है। तो दोस्तों जो आपकी थायराइड ग्रंथि होती है वह आपके ग्रीवा क्षेत्र में स्थित होती है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से देखना है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहेंगे और एक से एक अच्छे वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूँगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शरीर का कौन सा अंग श्वसन प्रक्रिया में संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका फुफ्फुस होता है, जिसे आप लंग्स भी कहते हैं इंग्लिश में, या आपके श्वसन से संबंधित संबंधित होता है, इसलिए दोस्तों यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका फुफ्फुस, ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अग्नाशय के किस भाग में लैंगरहैंस के द्वीप समूह अधिक संख्या में होते हैं? तो दोस्तों जो आपकी टेल होती है जिसे आप पूंछ भी कहते हैं, उस जो भाग में आपके यहाँ से लैंगरहैंस संबंधित होता है। इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यह 2021 में आपका जो एग्जाम के क्वेश्चन में पूछा गया है, इसलिए दोस्तों इसको भी आप सभी लोग को सारे ही क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लैंडिंग कोशिकाओं की स्थिति एक स्राव है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका आप सभी लोगों को दिख रहा होगा कि वृषण टेस्टोस्टेरॉन, तो दोस्तों यहाँ से जो आपका वृषण होता है इसके ही द्वारा जो आपका यहाँ से टेस्टोस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण होता है, इसलिए दोस्तों इसको अच्छे तरीके से आप सभी लोग को यहाँ से ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कोशिका का शक्तिगृह कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कोशिका का शक्तिगृह कहा जाता है वह आपका माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और पिछली बार भी आपके क्वेश्चन में यह आया था, इसलिए इसको भी आप सभी लोगों को अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जठर ग्रंथियाँ की दीवार में उपस्थित रहती है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी गैस्ट्रिक ग्लैंड होती है वह आपके एमाशय स्टोमस में उपस्थित होती हैं, इसलिए दो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एरेक्नाइड व पायरोमीटर के मध्य पाए जाने वाला खाली स्थान क्या कहलाता है? तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका यहाँ से सब स्केनाइड्स सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है वह उसके द्वारा वहाँ उस स्थान पर पाया जाता है, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व में पाई जाने वाले टीबी के नए मरीज में भारत में पाए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से विश्व में आप सभी लोग को पूछा गया है कि पूरे विश्व में भारत में कितने परसेंट नए मरीज पाए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका इसका परसेंटेज है वह बीस परसेंट आप सभी लोग को ध्यान में रखना है। ये जो इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए ऐसे क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, खसरा की संक्रामकता कम होने लगती है। तो दोस्तों किस प्रकार खसरा की जो संक्रामकता है वह कम होने लगती है? तो दोस्तों यदि चकत्ते प्रकट होने के पश्चात आपको कुछ इस प्रकार से लक्षण दिखें तो जो खसरे की संक्रामकता है वह कम होने लगती है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम संदर्भन इकाई एफ आर यू के रूप में कार्य करता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र होता है जिसे आप सी एस सी कहते हैं, यह आपका इस केंद्र पर कार्य करता है, इसलिए दोस्तों यह राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इस प्रकार के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए सारे ही क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कुष्ठ रोग कार्यक्रम के लिए सघन आई ई सी गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कलंक स्टिग्मा को कम करना इसका उद्देश्य होता है, इसलिए राइट आंसर आपका बी यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। मेंटॉक्स टेस्ट किसके निदान के लिए किया जाता है? तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा जो आपका मेंटॉक्स टेस्ट होता है या आपका ट्यूबरकुलोसिस जिसे आप टीबी कहते हैं उसके टेस्ट के लिए यहाँ पर किया जाता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ट्यूबरकुलोसिस टीबी का फुल फॉर्म होता है, इसलिए यहाँ से right answer option number C एकदम करेक्ट हो जाएगा। मेंटॉक्स टेस्ट का परिणाम पढ़ा जाता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका मेंटॉक्स टेस्ट होता है आप सभी लोगों को पता होगा कि आपकी त्वचा में कुछ इस प्रकार से आपको दिखा देते हैं चित्र के माध्यम से बनाकर। तो दोस्तों यहाँ को से कुछ इस प्रकार से जो आपका हाथ होता है, यहाँ पर आपके हाथ में कुछ इस प्रकार से जो सिरिंज होती है उसके द्वारा यहाँ पर जो सुई है, सुई लगाकर यहाँ पर कुछ इस प्रकार से जो दवा है उसको लगाया जाता है, जिससे थोड़ा मटर के दाने की आकार की यहाँ पर दवा लग जाती है और इस आकार को आपको 24 घंटे तक रखना रहता है। उसके 24 घंटे बाद यहाँ पर उसे देख कर यहाँ पर टेस्ट का जो परिणाम है उसको यहाँ पर डिनोट किया जाता है। इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका अड़तालीस घंटे एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अड़तालीस घंटे के बाद ही जो मोन्टाक्स टेस्ट है उसका जो परिणाम है उसको पढ़ा जा सकता है। इसलिए जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। चिकनगुनिया एक आघातक रोग है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका चिकनगुनिया होता है वह आपके विषाणु जनित वायरल होता है, इसलिए दोस्तों यह विषाणुओं के द्वारा फैलता है जो कि एक वायरल के क्षेत्र में आता है। इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। 20 लीटर पानी को विसंक्रमित करने के लिए कितनी मात्रा की क्लोरीन की गोली का प्रयोग किया जाना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ से जो यदि आप 20 लीटर पानी का को उसको विसंक्रमित करने के लिए यहाँ से आप सभी लोग को 0.5 ग्राम जो आपकी क्लोरीन की गोली है उसका प्रयोग करते हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। गलसुआ एक बीमारी है जो खाली स्थान को प्रभावित करती है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी मम्स होती है वह एक प्रकार की बीमारी होती है जो आपके पेरोटिड ग्रंथि को यहाँ से प्रभावित करती है, इसलिए राइट आंसर आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। बच्चों में आने वाले दांतों की पहली जोड़ी है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपके कृंतक होते हैं आपके बच्चों में आने वाली दांतों की पहली जोड़ी को कहा जाता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर उसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एएनएम के एग्जाम में, इसलिए अच्छे तरीके से एक एक क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। खाली स्थान रोग में बच्चों में लक्षण को ड्राइवन बाई मोटर रूप में वर्णित किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ से जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका H A D H D एकदम करेक्ट हो जाएगा। फोटोथेरेपी के दौरान नर्स को शिशु की आंखों पर पट्टी का टुकड़ा क्यों रखना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका पट्टी का टुकड़ा है वह इस प्रकार रखना चाहिए क्योंकि जो आपका कंजाइटा व रेटिना को क्षति से बचाने के लिए यहाँ से जो आप सभी लोग यहाँ से नर्स को शिशु के आँख पर टुकड़ा रखना चाहिए, क्योंकि यदि इसका प्रयोग करते हैं तो एक जो अच्छी नर्स है उसके यहाँ से निशानी होती है। जन्म के बाद तीन मिनट के भीतर एक स्वस्थ चौकत्ते नवजात शिशु की हृदय गति किसके बीच होनी चाहिए? तो दोस्तों यहाँ से जन्म के बाद जो आपके बच्चे की ध्वनि होती होनी चाहिए वह आपके 110 से 160 धड़कन प्रति मिनट होनी चाहिए। यदि आपका बच्चा इस श्रेणी में है तो वह स्वस्थ है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें नर्स को चेक करनी रहती है, इसलिए ये सारी चीज़ें आपके नर्स के एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए अच्छे तरीके से इन सारे आपको ध्यान रखना है।
एक स्वस्थ शिशु के जन्म के बाद डॉक्टर्स आर्टियोसिस बन जाता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका यह है आपका लिगामेंट आर्टेरियोस, यहाँ से इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। शिशुकाल में खेलना महत्वपूर्ण होता है क्योंकि यह आपको उन्नत करता है। तो दोस्तों यदि शिशुकाल में बच्चे ज़्यादा खेलकूद करते हैं तो जो उनका शारीरिक विकास है वो बहुत ही तेज़ी से होता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, शारीरिक विकास एकदम करेक्ट हो जाएगा। एक व्यक्ति जिसे हीरोइन की लत लग गई है कौन से आपसी लक्षण अनुभव करेगा? तो दोस्तों यदि किसी व्यक्ति को हीरोइन की लक्षण लग गई है तो हीरोइन वो वाली हीरोइन नहीं दोस्तों जो आपका एक मादक पदार्थ होता है उसका यहाँ पर बात किया जा रहा है। तो जी मचलाना व उल्टी आना, दस्त व पसीना, कुछ इस प्रकार से लक्षण आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। बोलने या बोले गए शब्दों को समझने में अयोग्यता कहलाती है। तो दोस्तों जो आपकी अयोग्यता होती है वह आपकी एप्सेपिया श्रेणी के अंतर्गत आती है, इसलिए इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। मनोविदलना व एंड्रेडोमिया शब्द का मतलब है। तो दोस्तों इस शब्द का जो आपका मतलब होता है वह आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। मनोरंजक एवं आनंददायक घटनाओं पर प्रतिक्रिया में अयोग्यता जो होती है वह इस घटना को कौन सी कोशिकाएं विकिरणों से सबसे कम प्रभावित होती है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी विकिरण होती है उनसे सबसे कम प्रभावित होने वाली जो आपकी कोशिका होती है वह दोस्तों आपकी हृदय कोशिका होती है, जिसे आप यहाँ से हार्ट मसल्स कहते हैं। इसलिए दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि प्रोथ्रोम्बिन टाइम कितना होता है। तो दोस्तों यहाँ से जो इसका टाइम होता है वह आपका 9 से 12 सेकंड होता है। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है और 100% आपके एग्जाम में यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए अच्छे तरीके से ये क्वेश्चन भी आप सभी लोगों को देख लेना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी लोगों से पूछा गया है कि पित्त लवणों के संग्रहण से क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका प्लूराइटिस होता है इसके कारण ही ऐसा यहाँ से आपका पॉसिबल हो पाता है, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अस्थीय घनता को कमी कहलाती है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी अस्थीय घनता होती है उसमें कमी आपके यहाँ से अस्थि सुचिरता से कहलाती है, इसलिए दोस्तों इसी कारण से ऐसा प्रोफेशनल हो पाता है, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ब्लड बैंक में ओ पॉजिटिव रक्त उपलब्ध नहीं है, रोगी को कौन सा रक्त दिया जा सकता है। तो दोस्तों यदि आपका यहाँ से ये आपका ब्लड से रिगार्डिंग क्वेश्चन है जो कि आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से ओ पॉजिटिव रक्त यदि आपके यहाँ पर नहीं है तो दोस्तों यदि आपको ओ ही ग्रुप का यहाँ से खून लगाना चाहिए, इसलिए यहाँ से जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ओ निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि यदि आपके पास ओ पॉजिटिव नहीं है तो दोस्तों आप ओ निगेटिव ब्लड का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आप यहाँ से रोगी की जान को बचा सकते हैं। इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों टी कोशिका टी सेल कहाँ परिपक्व होती है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका थाइमन होता है, यहाँ पर जो आपकी टी कोशिकाएं होती है वह पाई जाती हैं, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, दो प्लूरल गुहा के बीच का स्थान खाली स्थान कहलाता है। तो दोस्तों वह जो आपका खाली स्थान होता है वह आपका मीडियास्टाइनाइमन कहलाता है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। गृहिणी से स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नाम बताइए। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी गृहिणी है उनके में स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नाम यहाँ से पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका कोलिसिस्टोकाइनिन हो जाएगा, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। किसके दौरान कॉपर टी का विपरीत संकेत होता है? तो दोस्तों इस प्रकार के भी क्वेश्चन आपके नर्स के एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए इन प्रकार के क्वेश्चनों को भी आप सभी लोगों को अच्छी तरीके से ध्यान रखना है, क्योंकि परिवार नियोजन से रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ से गर्भावस्था, पेल्विक से संक्रमण और हृदय रोग, इन तीनों से ही यहाँ से आपका बचाव होता है, इसलिए अन्य विकल्पों में से सभी जो विकल्प हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। ट्रेपोनिया पेलिडियम की वजह से होने वाली बीमारी कौन सी है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी इस वजह से बीमारी होती है वह आपका सेल्फिश होती है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सिफिलिस एकदम करेक्ट, ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से खाली स्थान को छोड़कर आशा कार्यकर्ता आशा वर्कर को नीचे दिए गए सभी स्थानों में नियुक्त किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को पता होगा कि जो आपका सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र होता है, जिसे दोस्तों आप इंग्लिश में यहाँ से सी एच सी कहते हैं, यहाँ पर आप सभी लोगों को पता होगा कि यहाँ पर छोड़कर आशा जो होती हैं उनको कई जगह आपके कार्य दिया जाता है, जैसे कि फील्ड वर्क का कार्य ज़्यादा ही आशा बहनों को यहाँ पर दिया जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ से आप सभी लोगों को दिख जाएगा, क्योंकि यहाँ से नहीं कहाँ पर नहीं दिया जा सकता, तो दोस्तों यहाँ से सी एच सी सामुदायिक केंद्र पर नहीं दिया सकता। बाकी आपका यहाँ से फील्ड का दौरा, उपकेंद्र, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, इन जगहों पर इनकी तैनाती की जाती है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वारंटाइन संबंधित है। तो दोस्तों यहाँ से कोविड से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आपके ये रिपीट हो चुका है, अगली बार भी यह 2021 में आपके एग्जाम में आया था और इस बार भी 100% आ सकता है। तो इसका जो आपका सर्वाधिक उष्मायन अवधि होती है इसे आप क्वारंटाइन कहते हैं, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। मेंटॉक्स परीक्षण पढ़ने में लगने वाला समय है। तो दोस्तों यहाँ से जो आप सभी लोगों को पता होगा कि मेंटॉक्स परीक्षण आपका यहाँ से ट्यूबरकुलोसिस, जिसे दोस्तों आप टीबी कहते हैं, उस बीमारी के यहाँ से उपचार को पता करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों जो इसका आपका टीका है वह उसको पढ़ने के लिए 48 से बहत्तर घंटे का समय लगता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा।
कपास धूली के अंततः श्वसन से होता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कपास धूली होती है वह आपके अंतः श्वसन में यहाँ से बायोसिनोसिस के कारण होता है, इसलिए राइट आंसर आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। रेबीज द्वारा शरीर की कौन सी प्रणाली संक्रमित होती है? तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि कुत्ते के काटने से आपके यहाँ से रेबीज नामक जो बीमारी होती है वह फैलती है। तो यह आपके केंद्रीय तंत्र जो आपका तंत्रिका तंत्र है वह उस पर प्रभाव करता है, उस पर हमला करता है, इसलिए यह आपका सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। इसलिए राइट आंसर इसका जो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा। बहुउद्देशीय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की अवधारणा किसके द्वारा दी गई है थी? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी चड्ढा समिति बनाई गई थी उनके द्वारा जो आपकी बहुउद्देशीय स्वास्थ्य कार्यकर्ता की अवधारणा थी वह उनके द्वारा ही दी गई थी, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। बार्बिट्यूरेट के प्रयोग को अचानक छोड़ देने वाले व्यक्ति को क्या हो सकता है? तो दोस्तों यदि आप इस प्रयोग को कर रहे हैं और अचानक से इस प्रयोग को छोड़ देते हैं तो दोस्तों जो आपके दौरे हैं उस पड़ने के ज़्यादा चांसेस होते हैं और ज़्यादातर यहाँ पर मरीजों में इस प्रकार के दौरे देखने को मिलते हैं, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दौरे एकदम करेक्ट, ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। इसलिए दोस्तों आपको इस प्रयोग को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। यदि आप आप आशा बंद हुए या आप यहाँ से सामुदायिक स्वास्थ्य करता है, यदि आप किसी को भी यह प्रयोग दे रहे हैं तो उसको यह सलाह दीजिए कि बराबर इस प्रयोग को लेती रहे, नहीं तो इस पर जो दौरे का प्रभाव है उस पर पड़ सकता है, इसलिए आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, समूह चिकित्सा जिसे ग्रुप थेरेपी कहते हैं उनकी सर्वाधिक मदद करती है। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को पता होगा जिनमें सुनने वाला कोई नहीं होता वह उनमें ही सबसे ज़्यादा मदद करते हैं, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। एगोराफोबिया में किसका भय होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका एगोराफोबिया नामक बीमारी होती है इसमें आप सभी लोग का जो खुले स्थान होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा भय महसूस होता है रोगियों को, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। ईसीटी पहली बार किसके द्वारा काम में ली गई थी? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके सलेट और बिन्नी थे उनके द्वारा यहाँ से जो सर्वप्रथम यहाँ से ईसीटी का ईसीटी का प्रयोग किया गया था, इसलिए इसका राइट आंसर आप सभी लोग का ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। साइजोफ्रेनिया शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया था? तो दोस्तों इसके जो आपके रचयिता है उसके खोजकर्ता आप सभी लोग को साइजोफ्रेनिया के जो थे वह आपके व्हीलर थे, इसलिए इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। वैज्ञानिक से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन हर बार एग्जाम में बनते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए इसको भी आप सभी लोगों को ध्यान में रखना है। और आपको कोई भी क्वेश्चन मिले वैज्ञानिक से रिलेटेड उसको भी आप सभी लोगों को पढ़ के जाना है, क्योंकि इस प्रकार के दो तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलते हैं। हेलोपेरिडोल इंजेक्शन लगाने की प्रयुक्त विधि क्या है? तो दोस्तों जो आपकी यह इंजेक्शन होती है आप सभी लोग को पता होना चाहिए कि जो आपकी यहाँ से एएनएम बहनें होती हैं उनको अच्छे तरीके से इस विधि को पता होना चाहिए, क्योंकि ट्रेनिंग के टाइम पे भी इसका परीक्षण करवाया जाता है, इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाए आपका वह जेट ट्रैक विधि आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा, इसलिए राइट आंसर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा।
लिथियम की अधिक मात्रा लेने पर मरीज द्वारा व्यक्त लक्षण होते हैं। तो दोस्तों यदि आप लिथियम की अधिक मात्रा लेते हैं तो दोस्तों जो बार बार मूत्र विसर्जन का पानी है वह आपको पानी पीना पड़ता है और बार बार मूत्र विसर्जन जाना पड़ता है। इसलिए दोस्तों जो आपका राइट आंसर होगा वह ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। शेड्यूल्ड एक्टिविटी उपचार किसके मरीजों के लिए प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके अवसादग्रस्त रोगी होते हैं उनके लिए यहाँ से शेड्यूल्ड एक्टिविटी उपचार का उपयोग किया जाता है। इसलिए राइट आंसर आपका बी एकदम करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। एक ओसीडी का मरीज ठीक हो जाता है, एक परिवार तीन माह से पूर्व उपचार रोक देता है, नर्स परिवार को क्या शिक्षा देगी? तो नर्स के जो परिवार के शिक्षण से गर्भाशय के संकुचन को बढ़ावा देने के लिए प्रसारित दवाएं हैं। तो दोस्तों यहाँ से जो आपके इस संकुचन को बढ़ावा देने के लिए आपके यहाँ से ऑक्सीटोसिन दवाओं का उपयोग किया जाता है। इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आप सभी लोगों के एग्जाम के लिए है। एक व्यक्ति के रक्तचाप को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक सभी हैं सिवाय। तो दोस्तों यहाँ से सिवाय पूछा गया है, मतलब इस एक को छोड़कर बाकी सभी जो आपके प्रभावित करने वाले कारक होते हैं, जैसे कि दोस्तों स्टॉक की मात्रा, शिरा परक में वापसी और हृदय की दर, ये तीनों ही इसमें प्रभावी होती है। लेकिन यहाँ से जो आपका सामान्य शरीर का वजन है या इसमें के लिए उपयोगी नहीं होता। इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सिवाय पूछा गया है एक को छोड़कर। तो दोस्तों यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा उत्पादन हेतु कोशिकीय ईंधन होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है वह हमारे शरीर में ऊर्जा उत्पादन हेतु एक कोशिकीय ईंधन होता है। इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। पार्किंसंस रोग के संकेत और लक्षण क्या हैं? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका यह रोग होता है यह बहुत ही डेंजरस रोग होता है और इसके लिए जो आपके शरीर में कंपन, बिगड़ा हुआ आसन एवं संतुलन और बोलने में परिवर्तन, ये सारे ही जो परिवर्तन होते हैं वो आपके शरीर में देखने को मिलते हैं। इसलिए दोस्तों जो आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। एक प्रकार का फ्रैक्चर जिसमें हड्डी का एक टुकड़ा दूसरे में चला जाता है उसे निम्न कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ से उसको आप यहाँ से इम्प्रैक्टेड फ्रैक्चर कह सकते हैं। इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये हड्डी से रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत ही एग्जाम में महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्योंकि एग्जाम में कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। रक्त शर्करा का मान सामान्य से ऊपर है लेकिन उन नैदानिक मधुमेह के नीचे है जो गर्भावस्था के दौरान होता है, उसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे इस प्रकार के रोग को आप यहाँ से गर्भकालीन मधुमेह कह सकते हैं। इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि गर्भ से रिलेटेड आपके एनएम के सब्जेक्ट में बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे ही देखने को मिलेंगे जो कि आपको इस रिलेटेड पूछे जाते हैं।
मेसोडर्मल कोशिकाओं में उत्पन्न होने वाले कैंसर में विभिन्न संयोजी ऊतकों का गठन होता है जिसे निम्न कहा जाता है। तो दोस्तों इसे आप यहाँ से ल्यूकेमिया कहते हैं, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यह आपका इसी कोशिकाओं में उत्पन्न होने वाले कैंसर के विभिन्न संयोजी ऊतकों का गठन होता है। एक व्यक्ति में छोटी आंत में विषाणु के विरुद्ध में उत्पन्न विष के कारण हैजा दस्त होता है, विब्रियो कैलोरी द्वारा उत्पन्न विष है। तो दोस्तों यह जो आपका विष होता है यह आपका एंटेरोटॉक्सिन कहलाता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी एंटेरोटॉक्सिन एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। दस्त से ग्रस्त बच्चे को ओ आर एस थेरेपी का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों यहाँ से जो आप सभी लोगों को पता होगा कि जब छोटे बच्चे होते हैं उन्हें दस्त में प्रॉब्लम होती है तो आप यहाँ से ओ आर एस का घोल देते हैं। तो यहाँ से जो राइट आंसर होगा आपका यहाँ से निर्जलीकरण को रोकना, मृत्यु दर को कम करना, पानी और इलेक्ट्रॉइट की कमी को ठीक करना। तो दोस्तों जो आपका ओ आर एस का काम होता है वह आपका यही काम होता है कि निर्जलीकरण को रोकना, मृत्यु दर को कम करना, पानी और इलेक्ट्रोलाइट की कमी को दूर करना। इसलिए जो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये सारे ही उपयोग आपके ओ आर एस के लक्षण होते हैं। दस्तग्रस्त बच्चे को ओ आर एस थेरेपी का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों यहाँ से आप एक क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है, इसलिए दोस्तों जो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ही इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में ग्लूकोज का अधिक के होने पर निम्नलिखित में से किस रूप में संचरित होता है? तो दोस्तों यदि मानव शरीर में अधिक ग्लूकोज की स्थिति हो जाती है तो वह जो आपका ग्लाइकोजन के द्वारा यहाँ से सक्रिय हो जाता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ग्लाइकोजन ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषक हीमोग्लोबिन के संयुक्त में होकर अंगों की ऑक्सीजन आपूर्ति को घटा देता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, जिसे तो आप यहाँ से सीओ से डिनोट करते हैं, यही आपसे लिए बहुत ही खतरनाक होता है, जो आपकी ऑक्सीजन की आपूर्ति को घटा देता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था भारत में मातृ एवं शिशु कल्याण में सबसे अधिक योगदान कर रही है? तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि जो आपकी यूनिसेफ है वह सर्वाधिक इस कार्य में अग्रसर रहती है और हमेशा इस कार्य में लगी रहती है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए यूनिसेफ एकदम करेक्ट हो जाएगा। मानव शरीर में भोजन के पाचन के संदर्भ में लाइपेज का स्राव कहाँ होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका मानव शरीर में भोजन के पाचन के संदर्भ में जो आपका लाइपेज होता है उसका स्राव दोस्तों आपके अग्नाशय ग्रंथि में होता है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी अग्नाशय एकदम करेक्ट हो जाएगा। ऊंचाई पर मनुष्य में लाल रुधिर कणों की संख्या बढ़ जाती है क्योंकि वहाँ पर दोस्तों ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इस कारण से जो आपके ऊंचाई पर मनुष्य के लाल रुधिर कण को, जिसे दोस्तों आप यहाँ से आरबीसी कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म यहाँ से रेड ब्लड सेल्स होता है, वह ऑक्सीजन की कमी के कारण यहाँ से आपका संख्या बढ़ जाती है।
वृक्क के प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह होता है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका वृक्क होता है जिसे आप गुर्दा कहते हैं, वहाँ पर जो आपके प्रति मिनट औसत रक्त का प्रवाह होता है दोस्तों वह आपका 1200 सीसी होता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से आपका बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। एलिसा का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों यहाँ से एलिसा जो आपका टेस्ट किया जाता है उसका यहाँ से पूरा नाम पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ से इसका पूरा फॉर्म जो होता है एंजाइम लिक्विड इम्यून सर्वेट ऐसे इसको कहते हैं, इसलिए राइट आंसर बी एकदम करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। पानी में उबालने से सभी जीव मर जाते हैं केवल एक को छोड़कर। तो दोस्तों यदि आप पानी को उबालते हैं तो उसके सभी जीव जो है मर जाते हैं, लेकिन एक जीव है जो नहीं मरता, उसका नाम दोस्तों यहाँ से आपका स्पोर्ट्स बीजाणु उसे कहते हैं, इसलिए राइट आंसर डी आपका यहाँ पर बीजाणु एकदम करेक्ट हो जाएगा। मौखिक बातचीत तथा शारीरिक हमले द्वारा दोनों के द्वारा क्रोधी बर्ताव की अभिव्यक्ति का प्रदर्शन कहलाता है। तो दोस्तों इस व्यक्ति के लोगों को आप यहाँ से आक्रामकता की श्रेणी में रखते हैं, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। बालक जो 16 वर्ष की आयु का एवं बालिका जो 18 वर्ष की आयु की न होते हुए असामाजिक गतिविधि में लिप्त हैं उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों को उसको पता होगा कि उसे अल्पसंख्यक अपराध प्रवृत्ति के दर्जे में रखा जाता है, इसलिए यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। चमड़े के नीचे सुई किस कोण पर दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी चमड़े के नीचे सुई है वह 45 डिग्री के कोण पर आप सभी लोगों को पता होगा कि लगाना चाहिए, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। मांस में सुई लगाने के बाद शरीर का भाग किस पदार्थ से दबाना चाहिए? तो दोस्तों ये आप सभी लोग को ये सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको ट्रेनिंग में भी काम देने वाले हैं और एग्जाम में भी आपके यही क्वेश्चन रिपीट होते हैं, इसलिए दोस्तों इन क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से यदि आप पढ़ लेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ से आपको बहुत सारा फायदा होने वाला है। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा आपका सूखी रुई स्राव इसके लिए उपयोग किया जाता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। डायूरेटिक्स किस समय दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका डायूरेटिक्स होता है वो आपका सुबह में दिया जाता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। फोटोथेरेपी का उपयोग किसके उपचार में होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी पीलिया होती है उसके उपयोग में आप यहाँ से फोटोथेरेपी का उपयोग करते हैं, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेसल कैनुला का उपयोग कहाँ होता है? तो दोस्तों जो इसका उपयोग होता है वो आपका ऑक्सीजन देने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। हाइपोप्रोवेलिक शॉक में कौन सा तरह पदार्थ दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका zero point nine percent N A C L, जो कि एन ए सी एल का फुल फॉर्म दोस्तों यहाँ से सोडियम क्लोराइड होता है, इसे दोस्तों आप नमक भी कहते हैं, नमक भी कहते हैं, उसी का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है, इसलिए दोस्तों राइट आंसर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। मरीज को किस अवस्था में एनीमा दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपके मरीज हैं उसको बाय करवट में एनीमा दिया जाता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से डी एकदम करेक्ट हो जाएगा।
आईसीडीएक्स वर्गीकरण का उपयोग होता है। तो दोस्तों यहाँ से जो इस वर्गीकरण का उपयोग होता है वो आपके चिकित्सकीय अभिलेख विभाग में होता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। स्वतः गर्भपात का आम कारण है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपका स्वतः गर्भपात की घटना होती है उसमें आपका जो आम कारण होता है वो आपका जन्म प्लाज्म की त्रुटियों के कारण ऐसा होता है, इसलिए राइट आंसर यहाँ से डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अगला क्वेश्चन कौन सा प्रोजेस्टिन का एक उदाहरण है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका प्रोजेस्टिन होता है वो आपका यहाँ से नेट डॉट ई एन को कहते हैं, इसलिए दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B net dot E N एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, लार ग्रंथिया सलाइवरी ग्लैंड के आकार में वृद्धि को कहते हैं। तो दोस्तों जो इस आकार में आपकी वृद्धि होती है उसे आप यहाँ से सी एल एडिनोपैथी कहते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर आप सभी लोग का ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से किस स्थिति में लाल रक्त कणिकाओं आरबीसी में परिपक्वता संबंधी विकृति होती है? तो दोस्तों जो यहाँ आपकी विकृति होती है वह आर के आरबीसी में आपके फोलिक एसिड एवं विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण आपका यहाँ पर यह परिपक्वता पाई जाती है, इसलिए जो इसका राइट सोल्यूशन आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके विटामिन से भी हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके बाद दोस्तों माता व पिता दोनों का रक्त समूह ए होने पर बच्चे का संभावित रक्त समूह होगा। तो दोस्तों यहाँ से आपको एक रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन दिया गया है जिसमें आपको यहाँ से बताना है कि यदि माँ और पिता का जो यहाँ से ए समूह के ब्लड ग्रुप हैं तो उनके जो ब्लड ग्रुप होने उनके संतान की क्या होगी। तो दोस्तों जो आपकी पॉसिबिलिटी है वो यहाँ से आपका ए और ओ ग्रुप के हो सकते हैं, इसलिए जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा डीएनए के दो तंतु आपस में जुड़े रहते हैं? तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि जो आपका डीएनए होता है वो आपका कोवैलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ा रहता है, जो कि कुछ इस प्रकार की आपकी डीएनए की संरचना होगी, आप सभी लोगों को दिख जाएगा, जो कि आपका वाटसन एंड क्रिक द्वारा यह आपका जो इसका सिद्धांत दिया गया था। इसलिए दोस्तों ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ इस प्रकार से जो आपके डीएनए की संरचना यहाँ पर होती है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ से प्रक्रिया में वातावरणीय दाब महत्वपूर्ण होता है। तो दोस्तों जो आपकी वह प्रक्रिया होती है वहाँ पर आपकी जो आपका प्रजनन जिसे आप रिप्रोडक्शन कहते हैं, वहाँ पर जो आपकी वातावरणीय दाब है वह बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अंग में आयरन का सर्वाधिक अवशोषण होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका आयरन होता है उसका सर्वाधिक अवशोषण आपके यहाँ से आमाशय जो आपका स्टोमच होता है उसमें होता है, इसलिए जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, तंत्रिका तंत्र का कौन सा भाग फाइट एंड फ्लाइट प्रक्रिया को प्रारंभ करता है? तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी यह प्रक्रिया होती है वो आपके परानुकंपी तंत्रिका तंत्र के माध्यम से पॉसिबल होती है, इसलिए इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा।
हर्पिस जोस्टर की वजह से होने वाला एक सामान्य रोग है। तो दोस्तों जो आपका यह वायरस है इसकी वजह से आप यह विषाणु जनित एक संक्रमण होता है जो कि आपकी यहाँ से इससे सामान्य रोग की श्रेणी में आता है, इसलिए इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। प्रमस्तिष्कीय मलेरिया खाली स्थान के कारण होती है। तो दोस्तों जो आपकी यहाँ से केयर ब्रेल होती है जिसे आप यहाँ से प्रमस्तिष्कीय मलेरिया कहते हैं वह आपके प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम के कारण होता है, इसलिए इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा रोग यौन संपर्क के माध्यम से फैलता है? तो आप सभी लोगों को पता होगा दोस्तों यहाँ से जो आपका यौन संपर्क वाला रोग होता है वह आपका एड्स होता है और एड्स का फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि यह कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसका फुल फॉर्म आपका एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। और दोस्तों जो इसका आपका दिवस मनाया जाता है एक दिसंबर को मनाया जाता है, इसलिए ये सारे क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखने हैं क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो जाता है, क्योंकि जो आपका इसका डे भी है वह बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। उसके बाद दोस्तों पानी के खारेपन को खाली स्थान मिलाकर दूर किया जाता है। तो दोस्तों यदि आपका पानी खारेपन है तो उसमें आप यहाँ से वॉशिंग सोडा को मिलाकर उसकी जो यहाँ से खारेपन को दूर कर सकते हैं, इसलिए जो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। संक्रमित दूध के कारण कौन सा रोग होता है? तो दोस्तों यदि आप बच्चे को संक्रमित दूध पिलाते हैं तो उनमें कौन सा रोग हो सकता है या आपको ध्यान में देना है जो कि आपका एंथ्रेक्स होता है, इसलिए जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा इसका आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। ओजोन स्तर सूर्य से खाली स्थान को रोकती है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि जो आपकी ओजोन स्तर होती है वह आपको हमारे त्वचा पर पराबैंगनी किरणों को पड़ने से रोकती है, जो कि आपके सूर्य से यूवी किरण होती है वह आपके शरीर के लिए घातक होती है और इसी से वह हमें ओजोन परत हमारे शरीर की रक्षा करती है, इसलिए राइट सोल्यूशन यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। किस गैस की वजह से ग्लोबल वार्मिंग होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है, जिसे दोस्तों आप यहाँ से सी ओ टू के नाम से जानते हैं, इस गैस की वजह से जो आपका ग्लोबल वार्मिंग का खतरा बना रहता है, इसलिए जो इसका राइट सोल्यूशन हो जाएगा आपका सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड एकदम करेक्ट हो जाएगा। वायु प्रदूषण का मुख्य स्रोत है। तो दोस्तों जो आपके वायु प्रदूषण होते हैं उनके मुख्य स्रोत की श्रेणी में आपके जो जीवाश्म ईंधन है वह भी आते हैं, इसलिए बाकी जो आपके लकड़ी के जलना, बायोगैस, गोबर गैस, ये तीनों ही आपके नहीं आते, इसलिए जो राइट सोल्यूशन इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। प्रसव की तृतीय अवस्था में गर्भाशय सख्त हो जाता है, नर्स का तुरंत एक्शन क्या होगा? तो दोस्तों इस प्रकार के भी क्वेश्चन आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, क्योंकि आपको वहाँ पर नॉलेज देखी जाती है एग्जाम में कि आपको आपका प्रेजेंट आप माइंड किस प्रकार से काम करता है, सारी चीज़ें आपको क्वेश्चन के माध्यम से वहाँ डिनोट करती पड़ती है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में वहाँ पर अक्सर पूछे जाते हैं। तो कुछ इस प्रकार से जो आपका यहाँ से गर्भाशय की मसाज आप सभी लोगों को उस टाइम पर करनी चाहिए यदि आपको यहाँ से नॉर्मल डिलीवरी की तरफ मूव करना है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार के महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए हंड्रेड परसेंट आप सभी लोगों को अच्छे तरीके से इन क्वेश्चनों को तैयार कर लेना है।
एक अड़तीस वर्षीय महिला अंतराल साधन का प्रयोग करना चाहती है, वह रोजाना एक पैकेट सिगरेट पीती है, कौन सा साधन निषेध है? तो दोस्तों यदि यह ऐसा उस, उसके द्वारा किया जा रहा है तो उसके द्वारा मुंह द्वारा जो गर्भ निरोधक गोली है उसको उसको देना चाहिए, इसलिए जो इसका राइट सोल्यूशन हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। सिजेरियन सेक्शन से महिला को दी जाने वाली पोजीशन है। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी कूल्हे के नीचे तकिया सहित सुपाइजन पोजीशन होती है वह उस समय उस महिला को देनी चाहिए, इसलिए इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। गर्भवती महिलाओं में एपिड्यूरल ब्लॉक होने के बाद नर्स को किसकी जांच करनी चाहिए? तो वहाँ पर जो आपकी यूरिन होती है उसकी जांच को यहाँ पर नर्स को करना चाहिए, इसलिए इस राइट सोल्यूशन आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। स्पाइनल कार्ड्स में माइलिन शीट किसके द्वारा निर्मित होती है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका स्वयं सेल होती है उसके द्वारा यह डिनोट किया जाता है, इसलिए इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। चौबीस सप्ताह की गर्भावस्था पर फंड्स की ऊंचाई होती है। तो दोस्तों इस पर आपकी जो ऊंचाई होती है वह आपके नाभि के स्तर के बराबर होती है, इसलिए जो राइट सोल्यूशन इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। वाहिकीय भराव के कारण अग्र योनि भित्ति का विवर्णीकरण डिस्कलरेशन कहलाता है। तो दोस्तों यह जो आपका डिस्कलरेशन है वो आपका चैडविक साइन कहलाता है, इसलिए इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। महिला की एलएमपी सात दिसंबर है, उसकी ईडीडी होगी। तो दोस्तों इस प्रकार के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण क्वेश्चन अदा करते हैं, इसलिए क्वेश्चन इन सारे क्वेश्चन को आपको अच्छे तरीके से पढ़ के जाना है और इस पे बेस्ड आपको क्वेश्चन अपने से बनाकर तैयार करके जाना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन आपको सेम रहते हैं, थोड़ा आपके ऑप्शन में डिफरेंट कर देता है, बाकी सारे ही क्वेश्चन आपको वहाँ पर सेम देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यह न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका चौदह सेप्टेम्बर एकदम करेक्ट आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर सी ए में आपको दिख रहा है, एकदम करेक्ट हो जाएगा। निषेचन किस क्षेत्र में कार्य होता है? तो दोस्तों यहाँ से जो आपका निषेचन होता है वो आपका फेलोपियन ट्यूब के एपुला में होता है, इसलिए राइट सोल्यूशन आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। व्यक्तित्व का सब सिस्टम को वास्तविकता के सिद्धांत पर आधारित है। तो दोस्तों इस सिद्धांत को आप सभी लोगों को पता होगा कि ईगो कहा जाता है, जो कि आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पता होगा, आपको ज़्यादा आपके अंदर भी इस प्रकार की जो व्यक्तित्व है वह आता होगा, जिसे हम ईगो कहते हैं, इसलिए राइट सोल्यूशन यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट हो जाएगा। एक मनोरोगी को चोट से बचाने के लिए एक साइकेट्रिस्ट नर्स के रूप में आप क्या कदम उठाएंगी? तो कुछ इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, जिस पे आपका जो प्रेजेंट ऑफ माइंड देखा ना जा, देखा जाता है। इसलिए जो आपको मरीज को चिड़चिड़ा होने से बचाना है, मरीज के साथ वार्ड में तर्क वितर्क नहीं करें। यदि आप ज़्यादा उससे क्वेश्चन आंसर करते हैं तो उसके जो उनका माइंड है वह डाइवर्ट होता है, वह आपके ऊपर घातक हो सकता है। इसलिए प्रतिस्पर्धात्मक खेल सीरीज को बचना चाहिए, क्योंकि इनसे मरीज उग्र हो सकता है। तो सारी प्रक्रियाओं को आपको करना है, इसलिए आपको आप ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन जो आपसे यहाँ से पूछा गया है कि सामान्यतः ईसीटी का प्रयोग किस स्थिति में नहीं किया जाता। तो दोस्तों यहाँ से जो आपकी फोबिया है इस स्थिति में बिल्कुल भी आपका यहाँ से ईसीटी का प्रयोग नहीं किया जाता, इसलिए जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। साइकेट्रिस्ट नर्सिंग में पहली बार एमएससी नर्सिंग किस वर्ष शुरू हो गई? तो किस इस प्रकार से वर्ष के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, तो इसका जो राइट सोल्यूशन हो जाएगा वो आपका 1975 एकदम करेक्ट हो जाएगा, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। साइकेट्रिक नर्सिंग में डिप्लोमा की शुरुआत किस वर्ष हुई है?